फ्रेंड्स, आज हम बनाएंगे soyabean की ऐसी रेसिपी कि ना देखते ही आपके मुंह में पानी आ जाएगा और एक बार खा लिया ना तो सच बताना गाइस इसका स्वाद नहीं जाएगा। इतनी टेस्टी ये soyabean ki sabji बनती है। तो ये बिल्कुल नई ट्रिक है, नए तरीके से बनाई है। तो प्लीज़ गाइस चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करना। तो चलिए दोस्तों, देरी किस बात की, करते हैं अपना video start. Hello everyone, welcome back to my channel kunj ki rasoi. तो दोस्तों बनाते हैं एकदम नई ट्रिक से ये soyabean की न्यू रेसिपी। सो फ्रेंड्स, soyabean की न्यू रेसिपी बनाने के लिए सबसे पहले हमने एक कटोरी soyabean ले ली है। तो चलिए दोस्तों, अब इसको दो तीन बार पहले अच्छे से वॉश कर लेते हैं। सो फ्रेंड्स, ये लीजिए, हमने दो तीन बार पानी से अच्छे से वॉश कर लिया है। अब यहाँ पे हम डालेंगे आधा चम्मच नमक और नमक डाल के इसको अच्छे से मिला लेंगे ताकि जो हमारी जो soyabean की बड़ी है ना उसमें अच्छे से नमक चला जाए। तो चलिए दोस्तों, अब इसको ना पाँच मिनट तक अच्छे से भीगने दे देंगे, एक प्लेट ढक देंगे। पाँच मिनट बाद इसको चेक कर लेंगे। इतने हम अपनी दूसरी तैयारी कर लेते हैं। सो फ्रेंड्स, सबसे पहले हम एक मिक्सी जार ले लेंगे जिसमें हम चटनी बनाते हैं ना, वही ले लिया है जार मैंने। अब यहाँ पे क्या करेंगे, सबसे पहले यहाँ पे डालेंगे हम लहसुन की कलियाँ। तो फ्रेंड्स, यहाँ पे मैंने सात आठ कली ले ली थी लहसुन की, वो डाल दूँगी। और लहसुन डालने के बाद गाइस यहाँ पे मैंने एक प्याज रफली कट करके रखी थी, तो वो भी मैं यहाँ पे डाल दूँगी। ये देखिए, तो यहाँ मैंने प्याज भी डाल दी है और दो हरी मिर्ची मैंने बीच में से कट करके डाल दी है, तो ये भी डाल दूँगी। ये देखिए, अब मेन ट्रिक क्या है गाइस, यहाँ पे हम डालेंगे सात आठ soyabean. तो soyabean अच्छे से भीग चुकी थी तो मैंने निचोड़ के इसमें डाल दिए। तो गाइस बहुत ही बढ़िया ये ट्रिक है, एक बार इस ट्रिक से ये soyabean की रेसिपी बनाकर ज़रूर देखिए गाइस, बहुत ही बढ़िया टेस्टी लगती है। तो चलिए दोस्तों, अब हम इसका पेस्ट बनाकर तैयार कर लेते हैं। सो फ्रेंड्स, ये लीजिए, दरदरा हमारा पेस्ट बनके तैयार हो चुका है। तो हमने ये बिल्कुल बारीक नहीं पीसा है, बिल्कुल महीन नहीं पीसा है, हमने ये थोड़ा दरदरा पेस्ट तैयार कर लिया है। तो चलिए दोस्तों, अब क्या करेंगे, इसको साइड में कर लेते हैं। अब दूसरी तैयारी कर लेते हैं हम। सो फ्रेंड्स, यहाँ पे मैंने तीन आलू छील के कट करके और वॉश करके रख लिए हैं और ये ना स्क्वायर शेप में मैंने कट करे हैं। और यहाँ पे मैंने पूरी एक शिमला मिर्च ना चौकोर साइज़ में कट करके तैयार कर ली है। और फ्रेंड्स, यहाँ पे तीन टमाटर की प्यूरी बना ली है। तो पेस्ट मैंने आपको दिखाई था कि पेस्ट हमें कैसा बनाना है। और यहाँ पे मैंने आधा प्याज छोटे-छोटे पीसेस में कट करके रखी है और दो प्याज, दो हमने हरी मिर्ची बीच में से चीर के रख ली है। तो चलिए दोस्तों, ये सारा सामान हमारा तैयार हो चुका है। तो चलिए दोस्तों, अपनी soyabean भी हम चेक कर लेते हैं। सो फ्रेंड्स, ये लीजिए, प्लेट उठा के दिखाती हूँ कि soyabean हमारी कितनी मोटी मोटी हो गई है फूल के। ये देखिए परफेक्ट तरीके से। तो अब क्या करेंगे, इनको अच्छे से निचोड़ निचोड़ के और एक दूसरी प्लेट में हम रख देंगे। ये देखिए इस तरीके से। तो जैसे मैं कर रही हूँ ना गाइज, आपको सेम प्रोसेस करना है। तो चलिए दोस्तों, सारी हम बड़ी को निचोड़ के रख लेते हैं। सो फ्रेंड्स, ये लीजिए, बहुत ही अच्छे से हमने ये निचोड़ के तैयार कर लिए हैं। ये देखिए परफेक्ट तरीके से। तो चलिए दोस्तों, अब हम इसकी रेसिपी बनाएंगे। उसके लिए चलते हैं अपनी गैस की तरफ।
सो फ्रेंड्स, गैस पे कढ़ाई रख दी है, फ्लेम को ऑन कर दिया है। अब यहाँ पे सबसे पहले डालेंगे सरसों का तेल। तो फ्रेंड्स, तेल हमें थोड़ा ज़्यादा डालना है क्योंकि यहाँ पे हम अपनी शिमला मिर्च, आलू और soyabean को फ्राई करेंगे। तो चलिए दोस्तों, तेल हमने डाल दिया है, अब इसको अच्छे से गर्म होने देते हैं। सो फ्रेंड्स, ये लीजिए, तेल हमारा बहुत ही अच्छे से गर्म हो चुका है। तो यहाँ पे पहले हम आलू छोड़ देंगे, थोड़ा ध्यान से छोड़ना क्योंकि थोड़ा नमी रहती है तो छींटे आ ही जाते हैं तेल के। और इसको ना अच्छे से लो टू मीडियम पे ना अच्छे से फ्राई करेंगे ताकि हमारे आलू भी गल जाएँ और अच्छे से फ्राई भी हो जाएँ। सो फ्रेंड्स, ये लीजिए, हमारे आलू बहुत ही अच्छे से फ्राई हो चुके हैं भाई, और ये ना बिल्कुल सॉफ्ट हो चुके हैं, यानी गल गए हैं। तो चलिए दोस्तों, मैं इनको निकाल लूँगी। ये देखिए, एकदम क्रंची क्रंची हो गए, तैयार हो गए हैं। तो सारे मैं तेल निचोड़ते हुए निकाल दूँगी। ये देखिए, तो गाइज़ हमने आलू बहुत अच्छे से फ्राई कर लिए, बिल्कुल पनीर जैसे लग रहा है। अब हम क्या करेंगे, अब यहाँ पे हम शिमला मिर्च भी डाल देंगे। तो शिमला मिर्च भी आप ध्यान से डालना क्योंकि इनमें थोड़ा बहुत पानी रह ही जाता है, तो इनको अच्छे से हम फ्राई कर लेंगे। ये देखिए, तो शिमला मिर्च ना गाइस बहुत जल्दी फ्राई हो जाती है। तो चलिए एक मिनट को फ्राई करेंगे। तो फ्रेंड्स, एक मिनट हो चुकी है और एक मिनट में हमारी ये शिमला मिर्च कितनी बढ़िया से फ्राई हुई है, आप देख सकते हैं। तो चलिए दोस्तों, तेल निचोड़ते हुए इसको भी हम निकाल लेंगे। ये देखिए, तो गाइस शिमला मिर्च ज़रूर डालना, बहुत ही अच्छी टेस्टी लगती है soyabean की रेसिपी इसमें। ये देखिए, तो ये देखिए गाइस, बहुत ही बढ़िया लग रहे हैं दोनों ही चीज़। तो चलिए दोस्तों, अब हम soyabean फ्राई करेंगे। तो फ्रेंड्स, यहाँ पे मैंने थोड़ा तेल कम कर लिया था क्योंकि soyabean है ना वो ज़्यादा तेल पी लेती हैं, तो इसलिए थोड़ा कम तेल डाल लिया है मैंने इसमें। और इसको soyabean को डाल दिया, इसको अच्छे से उलटते पलटते अच्छे से फ्राई करेंगे। ये देखिए, तो चलिए दोस्तों, इसको दो मिनट तक अच्छे से फ्राई कर लेंगे। सो फ्रेंड्स, दो मिनट हो चुके हैं और आप देख सकते हैं कितनी बढ़िया एकदम से हमारी soyabean सिक के तैयार हो चुकी है, एकदम भुन के तैयार हो चुकी है। कलर आप देख सकते हैं कितना प्यारा आ चुका है। तो गाइज़, हमने इसलिए थोड़ा तेल डाला था क्योंकि ये ना फिर ज़्यादा तेल पी जाती हैं, फिर बहुत ज़्यादा ऑयली ऑयली हो जाएगा। तो चलिए दोस्तों, सारी बड़ी हमने निकाल लेते हैं। ये देखिए। सो फ्रेंड्स, अब इसकी हम सब्जी बनाएंगे। तो वही कढ़ाई ले ली है मैंने और फ्लेम को ऑन ही कर दिया है। और जो हमने तेल निकाला था ना, तो उसी में से थोड़ा सा तेल हमने इसमें डाल दिया है। तो गाइज़, इसको अब थोड़ा सा गर्म होने देते हैं। सो फ्रेंड्स, तेल हमारा बहुत ही अच्छे से गर्म हो चुका है। तो सबसे पहले यहाँ पे एक चम्मच हम डाल देंगे जीरा। जीरा डाल दिया है तो अब इसके बाद हम डाल देंगे थोड़ी सी हींग। तो गाइज़, यहाँ पे हमने हींग भी डाल दिया। अब इसको अच्छे से हम भुनने देंगे। सो फ्रेंड्स, ये लीजिए, बहुत ही अच्छे से हमारा जीरा भी भुन चुका है। तो यहाँ पे मैंने कटी हुई जो प्याज रखी थी ना, वो डाल देंगे। डालने के बाद इसको अच्छे से भून लेंगे। ये देखिए, तो थोड़ा हमारी कढ़ाई तेज़ हो रही थी, यानी कि तेल अच्छे से गर्म हो रहा था, तब ये एकदम से हमारी प्याज भुन के तैयार हो चुकी थी। अब जो हमने पेस्ट बनाया था ना, soyabean, प्याज, लहसुन और हरी मिर्च का, वो डाल देंगे। डालने के बाद इसको ना अच्छे से हम मिला लेंगे पहले। ये देखिए, और इसको ना अच्छे से भूनेंगे ताकि इसका कच्चापन बिल्कुल हट जाए। सो फ्रेंड्स, पेस्ट हमारा अच्छे से भुन के तैयार हो चुका है। तो यहाँ पे हम ड्राई मसाले में एक चौथे चम्मच डाल देंगे हल्दी पाउडर, एक चम्मच भर के डालेंगे हम धनिया पाउडर, और फ्रेंड्स, एक चम्मच हम यहाँ पे डाल देंगे कश्मीरी लाल मिर्च। तो यहाँ पे हम पाउडर नहीं डालेंगे मिर्च का, क्योंकि हमने हरी मिर्च ऑलरेडी डाल दी है। तो फ्रेंड्स, आधी चम्मच हम डाल देंगे यहाँ पे किचन किंग मसाला, इससे बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है और इसको अच्छे से मसाले को मिला लेंगे। तो फ्रेंड्स, हमारा मसाला जले ना, उसके लिए हम क्या करेंगे, हम थोड़ा सा पानी डाल देंगे। तो आधा कप करीब यहाँ पे हम पानी डाल देंगे और पानी डालने के बाद इसको अच्छे से पहले मिला लेंगे, ये देखिए इस तरीके से। और इस मसाले को ना हम अच्छे से भुनने देंगे। तो चलिए दोस्तों, अब इसको मसाले को हम अच्छे से भुनने देते हैं। सो फ्रेंड्स, ये लीजिए मसाला हमारा बहुत ही अच्छे से भुन के तैयार हो चुका है। तो यहाँ पे हम टमाटर की प्यूरी डाल देंगे। डालने के बाद गाइस पहले इसको अच्छे से मिला लेंगे, ये देखिए इस तरीके से। तो बहुत ही अच्छे से ये मिलके तैयार हो चुकी है। तो अब हम यहाँ पे डालेंगे नमक। तो नमक आप अपने हिसाब से डाल सकते हैं, कम या ज़्यादा। तो यहाँ मैं अपने स्वाद के अनुसार डाल रही हूँ नमक। और नमक डालने के बाद इसको पहले अच्छे से मिला लेंगे नमक को, ये देखिए। तो नमक बहुत ही अच्छे से इसमें मिल के तैयार हो चुका है, ये देखिए। तो फ्रेंड्स अब क्या करेंगे, अब यहाँ पे मैंने जो हरी मिर्ची कट करके रखी थी ना, चीर के जो रखी थी वो डाल देंगे। डालने के बाद अब टमाटर को मसाले के साथ अच्छे से हम भून लेंगे। सो फ्रेंड्स ये लीजिए हमारा मसाला परफेक्ट तरीके से भुन के तैयार हो चुका है और ये तेल छोड़ दिया है। इसका मतलब ये है कि जो मसाला है ना सब्जी बनने के लिए परफेक्ट तरीके से तैयार हो चुका है। तो चलिए दोस्तों, अब यहाँ पे हम soyabean की बड़ी डाल देंगे। डालने के बाद इसको पहले अच्छे से मिला लेंगे मसाले में, ये देखिए इस तरीके से। तो फ्रेंड्स आप चाहो तो आप इस तरीके से भी खा सकते हैं, बड़ी टेस्टी लगती हैं। तो अब हम यहाँ पे डालेंगे जो हमने आलू फ्राई करके रखे थे और शिमला मिर्च फ्राई करके रखे थे ना, वो डाल देंगे। डालने के बाद इसको भी अच्छे से मिला लेंगे। फ्रेंड्स आप चाहो तो इसको आप ऐसे भी खा सकते हैं, ड्राई सब्जी खा सकते हैं, बड़ी टेस्टी लगती है, नहीं तो आप तरीकी भी खा सकते हैं। चलिए दोस्तों, पहले मैं एक मिनट के लिए इसको मसाले के साथ ना अच्छे से भुनने दूंगी। सो फ्रेंड्स ये लीजिए एक मिनट हो चुकी है और ये मसाले के साथ ना अच्छे से भुन के तैयार हो चुके हैं। तो अब यहाँ पे हम क्या करेंगे, यहाँ पे हम पानी ऐड करेंगे। तो पानी आप अपने हिसाब से डाल सकते हैं तरी। तो यहाँ पे पूरा मैं डेढ़ गिलास पानी डालूंगी, क्योंकि जो soyabean होती है ना वो पानी ज़्यादा सोखती है। तो पहले मैंने थोड़ा पानी डाला है, अब मैं थोड़ा बाद में भी डालूंगी, क्योंकि मैं देख रही हूँ कि मुझे कितना पानी चाहिए। तो चलिए दोस्तों, थोड़ा पानी मैं और डाल दूँगी। तो यहाँ पे मैंने पूरा डेढ़ गिलास पानी डाला है और इसको अच्छे से मिला लिया है। तो ये देखिए दोस्तों, बहुत ही बढ़िया सब्जी बनती है। तो चलिए दोस्तों, अब यहाँ पे क्या करेंगे हम, पाँच मिनट के लिए ना इसमें ना अच्छे से हम खदके लगने देंगे। तो पाँच मिनट बाद हम इसको चेक करेंगे। सो फ्रेंड्स पाँच मिनट हो चुके हैं और बहुत ही अच्छे से खदके लग चुके हैं और कलर आप देख रहे हैं कितनी प्यारी लग रही है देखने में। तो ना हमारी सब्जी पतली है ना गाढ़ी है, एकदम लिपटे में बनी है, बहुत ही टेस्टी लग रही है देखने में। देखते ही मुंह में पानी आने वाली ये सब्जी लग रही है सच में ही गाइस। एक बार खा ली ना आपने तो सच बता रहे हैं इसका स्वाद नहीं जाएगा सच में ही। तो फ्रेंड्स आप इस तरीके से अपने घर में बनाइए और खाइए, बहुत ही लजीज सब्जी लग रही है, बहुत ही भाई मेरा तो मन कर रहा है कि मैं अभी खा लूँ। तो चलिए दोस्तों, अब फ्लेम को ऑफ कर दिया है और फटाफट से इसको हम सर्व कर लेते हैं। सो फ्रेंड्स ये लीजिए गर्मा गर्म हमारी आलू soyabean और शिमला मिर्च की रेसिपी बनके तैयार हो चुकी है। भाई बहुत ही टेस्टी लग रही है। इसकी मैं क्या तारीफ़ करूँ, सच में बता रही हूँ गाइस, आप खुद बनाएंगे ना तो आप खुद कहेंगे कि वाकई में बहुत ही बढ़िया, एकदम मज़ेदार और शाही रेसिपी है। तो आप ना अपने घर आए मेहमान को भी बना के खिला सकते हैं, बहुत ही बढ़िया लगती है। जब भी कुछ सब्जी समझ में ना आए और घर में मेहमान आ जाए तो आप इस तरीके से बना कर खिलाएंगे ना तो इसकी रेसिपी आपके मेहमान ज़रूर पूछ के जाएंगे। तो फ्रेंड्स, आज की हमारी ये soyabean की रेसिपी आपको कैसी लगी, अच्छी लगी हो तो प्लीज़ गाइस चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करना, भर भर के लाइक कर देना भाई, कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताना कि हमारी ये रेसिपी आपको कैसी लगी, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना ताकि बाकी लोग भी अपने घर में बनाकर खा सके और एंजॉय कर सके। फुल वॉच करने के लिए वीडियो दिल से thank you so much. बड़े हो आशीर्वाद देना, ढेर सारा प्यार देंगे। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो के साथ, न्यू रेसिपी के साथ। तब तक के लिए bye bye, take care, love you all.